हेलो व्यूअर्स, कैसे हैं आप लोग? सो गाइस, आज के वीडियो हमारा बहुत ही खास होने वाला है क्योंकि ये हमारा वीडियो पहला geeta gyaan पर वीडियो है। तो बस इसे जानने के लिए इस वीडियो के साथ बने रहें। आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए लाल बटन को प्रेस कर कर हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दे और साथ ही साथ बेल आइकन भी आ गया होगा तो उसे भी प्रेस करते हैं हमारे लेटेस्ट अपडेट्स पाने के लिए। सो गाइस, हम अपनी ज़िंदगी में काफ़ी बार थक हार कर बैठ जाते हैं और कहते हैं कि हम भगवान की इतनी पूजा वगैरह करते हैं पर फिर भी भगवान हमारी मदद बिल्कुल नहीं करते। तो दोस्तों, यह बिल्कुल ही कहना गलत होगा। तो इसका भी आंसर गीता में दिया गया है, तो बस उसे जानने के लिए इस वीडियो के साथ बने रहें। उसका आंसर बताने से पहले मैं आपको एक दोस्तों स्टोरी सुनाना चाहूँगा। वो स्टोरी शायद आपने सुनी भी हो सकती है और ना भी सुनी हो सकती है। वो स्टोरी है दोस्तों प्रहलाद भगत की, जो कि विष्णु भगवान जी के भगत थे और उनके पिताजी का नाम था हिरण्यकश्यप। जो कि दोस्तों हिरण्यकश्यप था, उन्हें वरदान मिला था कि वो ना ही धरती पर मरेंगे ना ही आसमान पर, वो ना ही दिन में मरेंगे ना ही रात को, वो ना ही किसी हथियार से मरेंगे ना ही किसी बीमारी से, वे ना ही किसी इंसान से मरेंगे और ना ही किसी जानवर से, और ना ही उन्हें कोई देवता मार पाएगा। सो गाइस, इन वरदानों के कारण वो अपने आप में अहंकार में आ गए थे और कहने लगे थे कि अब वो अमर है और अपनी ही सारी तरफ पूजा कराने में लग गए थे। वो कहते थे कि भगवान के नाम की कोई चीज़ नहीं है, जो है मैं ही हूँ, अब सबसे अब सब लोग मेरी ही पूजा करेंगे। पर उनके जो बेटे थे प्रहलाद भगत, वो कि विष्णु भगवान थे भगत थे और उनकी पूजा करते थे। और जब वह उनकी पूजा करते थे तो हिरण्यकश्यप बहुत गुस्से में आते थे, क्योंकि अगर वह ही उनका बेटा ही उनकी पूजा नहीं करेगा तो बाकी दोस्त जो बाकी लोग हैं, प्रजा है उनकी, वो भी उनकी पूजा नहीं करेगी। सो गाइस, इस कारण वो उनके उनको मारने में लगे हुए थे कि किसी तरह वह प्रहलाद भगत को मार पाएँ। इसके लिए वह उनको पागल हाथियों के बीच में रख देते थे ताकि हाथी उनको कुचल कर मार डाले, और उनको पहाड़ी के नीचे फेंक देते थे ताकि वो मर जाएं और उनका काम किसी तरह बन जाए। पर वो विष्णु भगवान के भगत थे। विष्णु भगवान ने उनके तन मन में विष्णु भगवान ही थे, उनके अलावा प्रहलाद भगत के मन में और कुछ आता ही नहीं था। तो दोस्तों, विष्णु भगवान उनकी हर तरफ से मदद करते थे और उनको हर तरफ बचा लेते थे। पर फिर एक दिन ऐसा हुआ कि कि हिरण्यकश्यप ने प्रहलाद भगत को अपने भवन में, अपने महल में बुलाया और एक लोहे का खंभे को बहुत ही गर्म करवा दिया उनके नीचे से आग डालकर। और जब वह बहुत गर्म हो गया तो हिरण्यकश्यप ने अपने बेटे से कहा, प्रहलाद भगत से कहा कि तुम विष्णु भगवान को मानते हो? प्रहलाद भगत ने निसंदेह कहा, जी हाँ, मैं विष्णु भगवान को मानता हूँ। हिरण्यकश्यप ने फिर से उनसे कहा कि अगर तुम मुझे मानते हो तो वो तुम्हारे हर गर्द हर एक जगह में है। तो प्रहलाद भगत ने बहुत ही अच्छा आंसर दिया। उन्होंने कहा कि वो मेरे भीतर भी हैं, आपके भीतर ही हैं और दुनिया के हर एक कण कण के भीतर विष्णु भगवान समाये हुए हैं। तो तो हिरण्यकश्यप ने कहा, अगर वो कण कण में है तो इस लोहे के खंभे में भी है। तो हिरण्यक तो प्रहलाद भगत ने बहुत ही अच्छा आंसर दिया, जी हाँ, वो इस खंभे में भी है।
तो हिरण्यकश्यप ने उसी वक्त कहा, अगर इस ख, इस गर्म खंबे में है तो तुम इस खंबे को अपने गले से लगा लो। तो प्रहलाद भगत ने निसंदेह होकर देखा कि इस खंबे पर एक चींटी जा चल रही है और वो समझ गए कि इस खंबे से के भीतर भी विष्णु भगवान जी समाये हुए हैं और उसने भी निसंदेह इस खंबे, उस खंबे को, गर्म खंबे को अपने गले से लगा लिया और उन्हें कुछ भी नहीं हुआ। फिर यह देखकर हिरण्यकश्यप को बहुत ही गुस्सा आया और उसने अपना तलवार निकाली और सीधा प्रहलाद भगत पर दे मारी। प्रहलाद भगत को कुछ नहीं हुआ और दरबार सीधा खंबे में जाकर लगी, खंबा टूट गया और खंबे के बीच में से विष्णु भगवान का अवतार नरसिंह जी आए। नरसिंह ना ही इंसान थे और ना ही शेर थे, वो आधे इंसान और आधे शेर थे। उनके नाखून बहुत बड़े थे और उन्होंने उसी समय हिरण्यकश्यप को उठाया और अपनी जांघ पर बैठा दिया और उन अपने नाखून से उसका पेट काट डाला और उनकी मृत्यु कर दी। उस समय ना ही दिन था और ना ही रात थी, शाम का समय था। वह हिरण्यकश्यप ना ही उनके ज़मीन में थे और ना ही आसमान थे, आसमान में थे, वह भगवान जी की जांघों पर थे। और भगवान जी ने ना ही उनको हथियार से मारा और ना ही किसी बीमारी से, उन्होंने उनको अपने नाखून से मारा। तो दोस्तों, अब शायद आपको समझ में आ गया होगा कि भगवान हमेशा अपने भक्तों की मदद करते हैं और उनकी हर प्रकार से रक्षा करते हैं। इसकी व्याख्या भी दी गई है गीता में, जो कि मैं अभी आपको बताऊंगा। वो भगवान जी कहते हैं, जो भक्तजन अन्यथा भाव से मेरा चिंतन करते हुए मेरी पूजा करते हैं, ऐसे साधकों के यो, योगक्षेम में स्वयं मैं अपनी उनकी मदद करता हूँ। इसकी व्याख्या इस प्रकार है, जिस व्यक्ति के मन में हर समय केवल परमात्मा ही बसे हैं और उनसे बढ़कर दुनिया में उसको कोई अन्य चीज़ नहीं दिखाई देती, वही भक्ति है। भगवान कह रहे हैं कि भक्त केवल मेरे मेरा ही हर पल चिंतन करते हुए अन्य किसी भावना को अपने भीतर नहीं लाता और केवल मेरी ही पूजा करता है। ऐसा निरंतर परमात्मा से जुड़े साधकों की साधना की रक्षा मैं स्वयं करता हूँ। अर्थात भक्त ने जो साधना आज तक की है वह संस्कार रूप में चित्त में जाकर समा जाती है और इकट्ठी होती जाती है, फिर जिसका नाश नहीं होता, क्योंकि परमात्मा उसकी रक्षा करते हैं। और वह साधना साध साधक को अध्यात्म मार्ग पर आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करती है। सो गाइस, अब आपको शायद ये वीडियो समझ आ गया होगा और आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें और हमारे चैनल को।